हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सत्यवान आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल लोक प्रशासन यानी कि Public Administration में आपका welcome करता हूं। दोस्तों आज फिर हाजिर हैं एक नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है मानव संबंध उपागम, human relation approach, human relation approach. ठीक है, तो पढ़ेंगे कम्प्लीटली Human Relation Approach के बारे में, मानव संबंध उपागम। देखिए क्या है दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियोज़ आपको समय समय पर मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों मानव संबंध उपागम के बारे में। देखिए <clears throat> जो यह उपागम दिया था दोस्तों, यह दिया था एल्टन मेयो ने। किसी किन्होंने? एल्टन मेयो ने। इनका इन्हीं को मानव संबंध उपागम का पिता कहा जाता है। एल्टन मेयो ने अमेरिका के शिकागो शहर की वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी, दोस्तों आपने नाम याद रखना इस कंपनी का, वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी में 1924 से लेकर 1932 तक अपने साथियों, इनके नाम है <clears throat> रोथलिस बर्जर, वाइट हेड, डिक्सन के साथ मिलकर चार प्रयोग किए गए थे, जिन्हें हार्थोन अध्ययन या हार्थोन प्रयोग के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर? एल्टन मेयो ने अमेरिका के शिकागो शहर में। सबसे पहले तो बात यह कहाँ पर की गई थी? शिकागो शहर में। किस कंपनी में? Western electric company. Company का नाम था वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी। कब से कब? 1924 से 1932 तक। ठीक है, तो क्या प्रयोग किया था? हार्थन प्रयोग, जिसे हार्थन अध्ययन कहा जाता है। जो इनका सबसे पहला प्रयोग था वो क्या था? वो था दोस्तों महान प्रकाश व्यवस्था प्रयोग। महान प्रकाश व्यवस्था प्रयोग, जिसे लाइट एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं, जो कि 1924 से 1927 में किया गया था। कब? किसमें? 1924 से 1927। ये सन दोस्तों आपने याद रखना है, <clears throat> ये सन आपसे पूछे जा सकते हैं, जो कि मिलान में सही मिलान कीजिए या निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है, उस प्रश्न में ये आपको फायदेमंद, आपके लिए फ़ायदेमंद हो गए। देखिए महान प्रकाश व्यवस्था प्रयोग 1924 से 1927 में की गई थी। इन प्रयोगों में मेयो व उसके साथियों ने छः छः लड़कियों के दो समूह बनाए। कितने? छः छः लड़कियों के दो समूह बनाए, यानी कि बारह लड़कियों के दो समूह।
दोनों को समान प्रकार के कार्य आवंटित किए गए, दोनों को एक जैसे कार्य दे दिए। इस परीक्षण में मेयो ने कार्य निष्पादन व प्रकाश व्यवस्था के माध्यम माध्यम से क्या किया, सहसंबंध जानने का प्रयास किया। क्या सहसंबंध जानने का प्रयास किया, रिलेशन जानने का प्रयास किया। सबसे पहले सबसे पहले समूह पहले दोनों समूहों में प्रकाश को कम ज़्यादा रखा गया तथा इसका उत्पादन पर प्रभाव जानने का प्रयास किया। <clears throat> सबसे पहले क्या किया इन्होंने, एक कमरे में लाइट कम की और एक में ज़्यादा करी। तो उन्होंने देखा कि छह लड़कियों जिसमें बैठी है उसमें लाइट कम है और छः में लाइट ज़्यादा की। तो देखा गया कि उतना ही उत्पादन पहले हो रहा था और उतना ही उत्पादन अब। तो इस पर क्या प्रभाव पड़ा, देखिए निष्कर्ष में पढ़ेंगे। प्रकाश के कम या ज़्यादा करने का प्रभाव उत्पादन पर नहीं पड़ा, बल्कि उत्पादन में वृद्धि हुई, क्योंकि दोनों समूहों को जानकारी थी कि उनके ऊपर परीक्षण किया जा रहा है। ठीक है, भौतिक परिस्थितियां उत्पादन को प्रभावित नहीं करती, इसमें ये निष्कर्ष निकाला इन्होंने। ठीक है, इस पर क्या था कि लाइट का उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। फिर जो सेकंड प्रयोग था दोस्तों, उसका नाम था रिले असेंबल। देखिए जो सेकंड है रिले असेंबली टेस्ट रूम प्रयोग, ये किया गया था 1927 से उन्नीस सौ उनतीस। पहला किया गया था 1924 से 1926 तक, फिर 1927 से लेकर उन्नीस सौ उनतीस तक। सेकंड प्रयोग जिसे रिले असेंबली टेस्ट रूम प्रयोग कहा जाता है। मेयो ने इस प्रयोग में मजदूरी, विश्राम के क्षण, काम काम में लगने वाले समय को नियंत्रित किया तथा इन सभी सुविधाओं से पहले वृद्धि की, फिर तथा कुछ समय बाद इन सुविधाओं को समाप्त किया। देखिए रिले असेंबली टेस्ट रूम में क्या किया इन्होंने, <clears throat> मेयो ने मजदूरी, विश्राम के क्षण, काम में लगने वाले समय को नियंत्रित किया तथा इन सभी सुविधाओं को में पहले इन्होंने वृद्धि की और फिर धीरे धीरे इनको इन सुविधाओं को समाप्त कर दिया। तो इससे इससे क्या निष्कर्ष निकला? इससे निष्कर्ष ये निकला कि पहले उत्पादन में वृद्धि हुई। क्या हुआ? पहले उत्पादन में वृद्धि हुई जब ये सुविधाएं बढ़ाई गई।
और फिर बाद में जब गिरावट आई तो ये सुविधा, जब सुविधाएं समाप्त की गई तो बाद में उत्पादन में गिरावट आई। जब सुविधाएं बढ़ाई तो भाई उत्पादन भी बढ़ा, सुविधाएं सुविधाएं समाप्त कर दी तो उत्पादन भी कम हुआ। कुछ समय बाद उत्पादन में पुनर्वृद्धि की गई। ठीक है, तो इस इस पर यह प्रभाव पड़ा कि सुविधाएं भी उत्पादन को बढ़ाती है। देखिए, श्रमिकों को प्रयोगकर्ताओं के प्रयोग के बारे में जानकारी थी। जो मजदूर थे जिन पर एक्सपेरिमेंट किया जा रहा था उन्हें पता चल गया था कि ये हमारे पर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, तो इसी कारण भी वो जानबूझकर ऐसा कर, ऐसा करते थे। अर्थात उन्हें कंपनी में अनौपचारिक समूह बना लिया था। क्या किया था उन्होंने? अनौपचारिक समूह बना लिए गए थे। नेक्स्ट है <clears throat> निष्कर्ष। देखिए इसका, माना गया कि कार्य संतुष्टि मूलतः अनौपचारिक संरचना पर निर्भर करती है। कार्य संतुष्टि अनौपचारिक संरचना पर निर्भर करती है। जो एल्टन मेयो ने मानव के संबंध को सबसे मेन माना, सबसे आ, सबसे अहम माना कि ह्यूमन जो रिलेशन है वो होने ज़रूरी है। मानव एक कोई आर्थिक मानव नहीं है। आर्थिक मानव किन्होंने कहा था? क्लासिक, जो क्लासिकल वो थे, चिंतक थे, थिंकर थे, उन्होंने मनुष्य को आर्थिक मानव माना। लेकिन एल्टन मेयो ने क्या कहा कि मानव कोई आर्थिक मानव नहीं है, बल्कि मानव संबंधों से <clears throat> संबंधों पर टिका हुआ है। वो एक दूसरे में उनकी भावनाएं होती हैं, विश्वास होता है उनमें। फिर देखिए <clears throat> जो थर्ड प्रयोग किया एल्टन मेयो ने, वो किया इंटरव्यू एक्सपेरिमेंट, साक्षात्कार प्रयोग, जो कि उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ इकतीस में किया। इस प्रयोग में मेयो व उसके साथियों ने ये <clears throat> इक्कीस हज़ार एक सौ छब्बीस श्रमिकों का इंटरव्यू लिया। उल्लेखनीय है कि इस प्रयोग में कंपनी के प्रबंधकों की भी पूर्ण भागीदारी थी। इक्कीस हज़ार एक सौ छब्बीस मजदूरों का इन्होंने इंटरव्यू लिया। <clears throat> तो इस प्रयोग में कंपनी के प्रबंधक भी भागीदारी थे। कंपनी द्वारा पहली बार समस्याएं सुनने को श्रमिकों ने सकारात्मक ढंग से लिया।
कंपनी द्वारा पहली बार समस्या सुनने को श्रमिकों ने सकारात्मक ढंग से लिया। उन्हें पहली बार लगा कि वे कम वे भी कंपनी का महत्वपूर्ण अंग है या महत्वपूर्ण भाग है। जब उन्होंने पूछा श्रमिकों से भाई तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, इंटरव्यू के माध्यम से बात बातों में, तो उन्होंने खुलकर बात बताई और तो इससे उनका विश्वास जागा कि भाई हमारी भी वो कोई बात सुनने वाला है। तो ये था इंटरव्यू प्रयोग। फिर नेक्स्ट था, इसमें क्या हुआ, इसमें कार्य संतुष्टि हुई और कार्य संतुष्टि मूलतः अनौपचारिक संरचना पर निर्भर करती है। फिर जो नेक्स्ट प्रयोग किया वो किया दोस्तों इन्होंने बैक बैंक वायरिंग प्रयोग 1931 से 1932। बैंक वायरिंग प्रयोग, यह प्रयोग सोल्डरिंग टर्मिनल व तार लगाने वाले समूहों पर प्रयोग किया गया। इस विभाग या समूह को वेतन उत्पादन के आधार पर मिलता था, इसीलिए श्रमिकों ने कार्य के कुछ निश्चित मानक बना लिए थे जो निम्नलिखित थे। बहुत अधिक कार्य करने वाले कर्मचारी रेट बस्टर, बहुत कम कार्य करने वाला कर्मचारी वो चिल्लर, और पर्यवेक्षक की को चुगली करने वाला वो, वो था सकविलर। ठीक है, तो ये समूह उन्होंने बना लिए थे। फिर उन्होंने यह भी तय किया था, कर रखा था कि कोई भी श्रमिक दूसरे श्रमिक से कार्य कार्यालयीय व्यवहार नहीं करेगा। वो कैसा करेगा, बल्कि अनौपचारिक अनौपचारिक व्यवहार करेगा। औपचारिक होता है कार्यालयीय व्यवहार, अगर भाई अपना काम किया एक साथ में तो बाकी से कोई मतलब नहीं। तो भाई बंधु के हिसाब से एक दूसरे के कार्य में हेल्प करने लगे, कुछ नहीं आता दूसरे से पूछने लगे, उनको बताने लगे। तो ये क्या है, अनौपचारिक समूह। कंपनी में रेस्ट रेट बस्टर कर्मचारी को दूसरे श्रमिक बिगिंग गेम गेम खिलाते थे। क्या कहते? बिगिंग गेम खिलाते थे। फिर <clears throat> अनौपचारिक संगठन उपागम, इसकी मानव संबंध उपागम की मान्यताएं या विशेषताएं कौन सी थी, देखिए, जिसे डॉक्टरी विधि कहा गया। यह उपागम यह उपागम मनुष्य के यह उपागम मनुष्य को संगठन में केवल मात्र मशीन व मानकर विचारों से युक्त इकाई मानता है। ये क्या मानता है? ये उपागम, इस जो उपागम की की मान्यता है या मानना है वो क्या है? केवल मनुष्य केवल संगठन में केवल मात्र मशीन न मानकर विचारों से युक्त इकाई है। भाई मनुष्य कोई मशीन नहीं है अगर भाई उसके लगाए रखो, वो उसमें मानसिक विचार भी हैं, ठीक है, तो विचारों से युक्त इकाई है। पहला इन्होंने इसकी ये विशेषता है पहली कि विचारों से युक्त इकाई माना। दूसरा, यह उपागम संगठन में अनौपचारिक संबंधों के महत्व पर बल देता है, यानी कि भाई भाई बंधुत्व पर, ठीक है, एक दूसरे की हेल्प करने में, न कि ऑफिशियली केवल दिखावे, ठीक है। तो दूसरा सेकंड मान्यता इसकी अनौपचारिक संबंधों पर बल, पहले इसने विचारों से युक्त इकाई माना। इस उपागम के अनुसार संगठन में कार्य करने वाला कर्मचारी सामाजिक होता है। क्या होता है? वो आर्थिक मानव नहीं होता, बल्कि वो मानव सामाजिक होता है, ठीक है। फिर थर्ड है, अच्छा, सामाजिक मनुष्य है, इसकी समस्याएं निश्चित रूप से संगठन को प्रभावित करती है। फिर भाई उन्होंने कहा कि भाई मनुष्य सामाजिक प्राणी है जो कि उसकी जो समस्याएं हैं वो संगठन को प्रभावित करती हैं। अगर वो समस्या में है तो संगठन को प्रभावित करेगी ही करेगा ही करेगा, काम कम करेगा, उसका जी नहीं लगेगा, तो वो सामाजिक बताया। फिर चौथी इसकी मान्यता या विशेषता है, यह उपागम आर्थिक अभिप्रेरणा के स्थान पर अनार्थिक अभिप्रेरणा पर बल देता है। यह उपागम किस पर बल देता है? आर्थिक अभिप्रेरणा के स्थान पर अनार्थिक अभिप्रेरणा पर, ठीक है। पैसे का लालच नहीं दिखाया जाता इसमें। जो आर्थिक अभिप्रेरणा है वो क्या है? वो पैसे का लालच, भाई पैसा काम करो पैसा ले, ठीक है, जितना काम करोगे उतना पैसा। तो इन्होंने अनार्थिक अभिप्रेरणा पर बल दिया कि भाई मनुष्य को केवल पैसे का पैसे पैसे का लालच नहीं दिखाना। पांचवी जो इसकी विशेषता है, यह उपागम संगठन में लोकतांत्रिक नेतृत्व की स्थापना करना चाहता है। यह संगठन, यह उपागम संगठन में लोकतांत्रिक नेतृत्व की स्थापना करना चाहता है। छठी विशेषता इसकी, इस उपागम के अनुसार संगठन में सत्ता नीचे से ऊपर की ओर प्रवाहित होती है, नीचे से ऊपर की ओर, ठीक है।
और, और, और दूसरों में ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है। और सातवां पॉइंट है इसका, हार्थोन प्रयोगों ने हर्ड की रेबल हाइपोथीसिस, हार्थोन प्रयोगों ने हर्ड की रेबल हाइपोथीसिस यानी कि झुंड परिकल्पना को खारिज कर दिया और ओवन की ओवन परिकल्पना को पुनर्जीवित कर दिया। क्या किया इन्होंने? हार्थोन प्रयोग ने हर्ड की रेबल हाइपोथीसिस झुंड परिकल्पना को तो खारिज कर दिया और ओवन की ओवन परिकल्पना को पुनर्जीवित कर दिया। देखिए नेक्स्ट, जो रेबल की हाइपोथीसिस क्या थी? इस परि इस परिकल्पना के अनुसार संगठन में कार्य करने वाला श्रमिक अपने स्वार्थों की पूर्ति हेतु संगठन में एकत्रित होता है। ये बात कही थी रेबल ने कि जो संगठन में कार्य करने वाला जो श्रमिक होता है वो अपने स्वार्थ अपने स्वार्थ के लिए उस वहाँ आता है, ठीक है। तो ये रेबल ने कहा था। लेकिन ओवन ने क्या कहा था? ओवन ने परिकल्पना की थी कि संगठन में मशीनों की बजाय मनुष्यों पर अधिक ध्यान देना चाहिए। मनुष्यों, मशीन पर नहीं बल्कि मनुष्यों पर अधिक से अधिक ध्यान देना चाहिए। <clears throat> तो ये थी भाई रेबल की हाइपोथेसिस और ओवन की हाइपोथेसिस। दोस्तों <clears throat> यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो कृपया करके वीडियो को लाइक ज़रूर करना, इससे हमारा मनोबल बढ़ता है, ठीक है। तो दोस्तों ugc net के लिए ये चैनल आपके लिए बहुत काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है, क्योंकि इसमें हम सभी यूनिटों को लेकर और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके साथ लाए हैं, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। देखिए नेक्स्ट है, देखिए इस उपागम में मानव मानव समूह को स्वार्थी निरुद्देश्य मानने की बजाय उसके संबंध में सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित किया, ठीक है। तो ये आठ मान्यताएं थी इस उपागम की। क्या माना इन्होंने? मनुष्य को विचारों को विचारों वाला माना। इस इन्होंने मशीन की बजाय क्या माना? इन्होंने मनुष्य संबंधों पर बल दिया, औपचारिक संगठन की बजाय अनौपचारिक संगठन पर बल दिया, और इन्होंने मनुष्य को मशीनों के बजाय मनुष्यों पर बल देने की बात कही। तो मानवीय संबंध उपागम की आलोचनाएं, बहुत सी आलोचनाएं की गई। देखिए कि किन्होंने क्या कहा है।
तो हम पहली आलोचना है American auto workers American auto workers union ने एल्टन मेयो को काउ सोशो सोशियोलो बताया। क्या बताया? काउ सोशियोलो। उनका मानना था कि मेयो श्रमिकों को पुचकारने में अधिक विश्वास रखता है ताकि वे संगठन के लिए अधिक उत्पादन करें। ठीक है, जैसे गा, गाय को पुचकार करे उसका दूध निकाला जाता है ना, उसी तरह उन्होंने श्रमिकों को ये कहा भाई कोई नहीं, काम करो, जल्दी जल्दी करो, जितना करोगे उतना अच्छा है। ठीक है, तो केवल काउ, इसीलिए इसको काउ सोशियोलो का किसने, अमेरिकन ऑटो वर्कर्स यूनियन ने। फिर जो सेकंड आलोचना आलोचना की, यह उपागम अनौपचारिक संगठनों पर अत्यधिक बल देता है। ठीक है, इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन पर ज़्यादा बल देता है, जबकि अनौपचारिक संगठन औपचारिक संगठनों का पूरक है। Formal informal organisation formal organisation का क्या है, पूरक है। तीसरी आलोचना है भाई हार्थोन प्रयोगों के निष्कर्ष सामान्यीकरण के लिए पर्याप्त नहीं है, क्योंकि प्रथम प्रयोग में श्रमिकों को सैंपल साइज छोटा था, भाई छः छः लड़की ली तो सैंपल साइज बहुत छोटा हो गया। फिर सेकंड था, जिन श्रमिकों पर प्रयोग हो रहा था उनको इसकी पहले जानकारी थी, वो तो जानबूझकर काम अच्छा करेंगे कि भाई ये तुम तुम्हारे ऊपर इंक्वायरी है और तो बेस्ट से बेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा काम करो। तो इसकी ये भी ये कह सकते हैं कि भाई ये हार्थोन प्रयोग ठीक नहीं था। और फोर्थ इसकी आलोचना है, व्यक्ति को अभिप्रेरित करने हेतु आर्थिक कारक भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिन्हें इस उपागम ने बुला दिया। इन्होंने क्या कहा कि भाई मनुष्य आर्थिक मनुष्य नहीं है, आर्थिक कारक उससे प्रभावित नहीं करता, लेकिन कहीं ना कहीं मनुष्य पैसे के लिए काम करता है। तो दोस्तों ये था आपका एल्टन मेयो का मानव संबंध उपागम, Human Relation Theory. ठीक है, तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, दोस्तों को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।